एक क्वेश्चन कर लिया हमने, से one into four into thirty five C two, फिर minus three into seven into thirty five C three plus five into ten into thirty five C four, फिर minus and so on dot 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 last तक। ये ठीक है, इसका सम निकालना है, फाइंड। तो हमने लिख लिया सोल्यूशन। सोल्यूशन है तो पहले तो कॉम्पैक्ट फॉर्म में लिख लिया, लिखा given sum is equal to sigma thirty five C two, तो हमने उसकी तरफ देख के क्या लिखा थर्टी फाइव सी आर, बस आर का वैल्यू कहाँ से शुरू होगा, टू से, डॉट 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 तक, मतलब लास्ट टर्म नहीं लिखा तो कहाँ तक जाएगा थर्टी फाइव तक, मतलब अपर साइड में कोई टर्म मिसिंग नहीं होगा, पहला चीज़। दूसरा minus one raise to power क्या लिखें, आर लिखने से चलेगा, वो तो हमेशा ही क्या होगा, अगर ऑल्टरनेट प्लस माइनस साइन आ रहे हैं तो यहाँ पे आर या आर प्लस वन इसमें से एक जरूर चल जाएगा, बस वो ये देखना पड़ेगा कि यहाँ पे पहला लिमिट क्या है, उसकी वजह से इसका साइन अचीव हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे अगर are is equal to to रखा और मैंने इसमें मान लिया minus one raise to power two रखा, तो यहाँ तो मिल जाएगा प्लस माइनस वन का स्क्वायर कितना हो जाएगा प्लस वन, तो पहला तो पॉजिटिव ही है तो मतलब ये सही लिखा हुआ है, ठीक है। अगर मान लीजिए are is equal to one से शुरू हो रहा होता तब मैं यहाँ पे अगर वन रखता तब तो ये माइनस वन हो जाता, तो मतलब फिर तो गड़बड़ हो जाता क्योंकि ये पॉजिटिव साइन के साथ आ रहा है, तब तो हम इसको क्या करते हैं आर की बजाय आर प्लस वन कर देते हैं या आर माइनस वन कर देते, ठीक है। फिर ये तो पहला चीज़ हो गया। फिर हमने दूसरा दूसरा टर्म देखा वन थ्री फाइव, दो का अंतर है तो टू आर फिक्स हो गया, ठीक है। और फिर दो का डिफरेंस है इसलिए तो टू आर आ गया। और फिर मेरे को इसमें कुछ जोड़ना है या घटाना है इस हिसाब से कि ये वन आ जाए, तो आर का वैल्यू कहाँ से शुरू हो रहा है, टू से शुरू हो रहा है। अगर इसमें दो रखा तो ये कितना देगा फोर, और मेरे को तो कितना चाहिए वन, तो फोर से वन कैसे आएगा थ्री घटा के, तो टू आर माइनस थ्री हो गया। फिर दूसरे दूसरे टर्म देखे फोर सेवन टेन, इसमें तीन का अंतर है तो फिर थ्री आर फिक्स हो गया। और are is equal to to रखने पे फोर मिलना चाहिए, तो are is equal to to रखने पे कितना हो रहा है सिक्स, और फोर मिलना चाहिए तो माइनस टू, ये हो गया। मतलब given sum is equal to sigma r is equal to two से thirty five minus one raise to power r into two r minus three, three r minus two into thirty five C two.
ये हो गया। तो इसको तो पहले हमने मल्टीप्लाई कर लिया, मतलब this is equal to sigma r is equal to two से thirty five minus one raised power r, ये हो जाएगा six r square minus thirteen r plus six into thirty five C, sorry thirty five C two नहीं है, ये थर्टी फाइव सी आर है, ये आर है, थर्टी फाइव सी आर। फिर which is again equals to r is equals to two to thirty five, ये ठीक है, minus one raised to power r into इस आर स्क्वायर में हमने वो घटा के r into r minus one बना लिया ताकि डायरेक्टली फॉर्मूला लग जाए। तो आर लिखा हुआ है, एक आर माइनस वन अपनी तरफ से लिख दिया, तो इसमें से सिक्स आर स्क्वायर आ जाएगा, वो तो ये एडजस्ट हो गया, और एक माइनस सिक्स आर आएगा, और हमें कितना चाहिए, माइनस थर्टीन आर चाहिए, तो इसलिए माइनस सेवन आर और लिखना पड़ेगा। तो ऐसा लिखने से आर स्क्वायर और आर दोनों एडजस्ट हो गया, प्लस सिक्स लिखा है तो plus six into thirty five C R, ये हो गया, ठीक है। अब फिर अलग अलग कर दिया, is equals to sigma r is equals to two to thirty five six minus one raised power r into r into r minus one into thirty five C R, फिर minus seven sigma minus one raised power r into r into thirty five C R, two to thirty five plus six into sigma minus one raised power r into thirty five C R. यहाँ पे कितना है, r is equal to two to thirty five, ये बना। So this is equals to, इसमें तो हम क्या करें, लगातार दो बार फॉर्मूला लगा दिया, तो पहली बार थर्टी फाइव उतरेगा, फिर अगली बार थर्टी फोर उतरेगा, तो ये हो जाएगा six into thirty five into thirty four sigma r is equals to two to thirty five minus one raised to power r into, ये पहली बार घट के थर्टी फोर होगा, फिर दूसरी बार थर्टी थ्री हो जाएगा, सी ये पहली बार आर माइनस वन होगा, फिर अगली बार फॉर्म लगाने पे आर माइनस टू हो गया, minus seven, exactly same line पे यहाँ पे एक बार फॉर्म लग जाएगा, यहाँ पे तो बस एक बार थर्टी फाइव उतरेगा, तो into thirty five sigma r is equal to two to thirty five minus one raised power r into thirty five C R, ठीक है। और ये जो तीसरा टर्म है, इसको हमने क्या किया कि प्लस सिक्स इंटू अलग ओपन करके लिख लिया। तो हमने इसको ऐसे लिखा thirty five C two minus thirty five C three plus ऐसे करते करते लास्ट टर्म आएगा minus thirty five C thirty five ये लिखा हुआ। ठीक है, अगर हम इसको ऐसे ओपन कर दिया तो। अब आ जाओ पहले टर्म पे six into thirty five into thirty four. अगर मैंने इसमें टू रखा तो ये ज़ीरो हो जाएगा यहाँ पे, ये ज़ीरो हो जाएगा। और थर्टी फाइव रखा तो this will become thirty three. तो लोअर सबस्क्रिप्ट का वैल्यू ज़ीरो से लेकर थर्टी थ्री तक जा रहे हैं। अपर सबस्क्रिप्ट थर्टी थ्री ही है तो मतलब सारे बाइनोमियल कोफिशिएंट्स आ गए। Minus one raise to power r लिखा है तो ऑल्टरनेट प्लस माइनस साइन आ गया। तो ऑफकोर्स आंसर कितना हो गया? ज़ीरो। तो ये तो वैनिश हो गया। दूसरे पे आते हैं minus seven into thirty five. ठीक है, अगर इसमें मैंने टू रखा, नहीं गड़बड़ हो गया ना इसमें, सॉरी, इसमें जब फॉर्मूला लगाया तो ये थर्टी फाइव नीचे उतरा तो ये थर्टी फोर हो जाएगा एंड ये आर माइनस वन हो जाएगा, सॉरी, क्योंकि एक बार फॉर्मूला लगाया, इसमें दो बार फॉर्मूला लगाया तो आर माइनस टू हो गया, इसमें एक बार फॉर्मूला लगाया तो आर माइनस वन हो गया। हाँ, तो इसमें अगर are is equal to to रखा तो ये वन से शुरू हुआ, ठीक है, और थर्टी फाइव रखा तो ये थर्टी फोर हो गया, अपर सबस्क्रिप्ट थर्टी फोर है तो उसका मतलब क्या है कि minus one raise to power r की वजह से प्लस माइनस साइन आएगा। बस क्या होगा कि ये वन से शुरू हो रहा है, ठीक है, और जो वन वाला टर्म है, जैसे are is equal to to रखोगे तो यहाँ पे minus one raise to power two plus one आ जाएगा, तो जो थर्टी फोर सी वन का टर्म होगा, are is equal to to रखने पे यहाँ पे लोअर सबस्क्रिप्ट वन आएगा, वो प्लस साइन के साथ आएगा। तो इसमें सारे टर्म प्रेजेंट हैं, केवल thirty four C zero absent है। तो हमने क्या किया कि minus thirty four C zero जोड़ दिया और thirty four C one minus thirty four C two, ये तो पहले से लिखे हुए हैं, minus thirty four C thirty four, ये तो पहले से लिखे हुए हैं, ये ठीक है, ये ये सिग्मा लिखा हुआ है, ये हमने एक्स्ट्रा टर्म जोड़ा है। तो अगर minus thirty four C zero extra जोड़ा है तो फिर इसमें plus thirty four C zero भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये मिलके तो कितना हो गया ज़ीरो, और ये बच जाएगा अंदर, ठीक है। फिर आते हैं इस तीसरे ब्रैकेट पे, plus six into same logic यहाँ पे चल जाए, यहाँ पे पहले दो टर्म मिसिंग है तो thirty five C zero minus thirty five C one plus thirty five C two, यहाँ से ऑलरेडी प्रेजेंट था, ये दोनों हमने एक्स्ट्रा जोड़े हैं, minus and so on, last में minus thirty five C thirty five, ये ठीक है। और इसी ब्रैकेट के अंदर ये प्लस का हमने एक्स्ट्रा जोड़ा है तो एक minus thirty five C zero और आएगा, फिर ये माइनस का हमने एक्स्ट्रा जोड़ा है तो एक plus thirty five C one और आएगा। अब क्या हुआ कि ये जो सम है ये ठीक है, ये तो जीरो हो गया, ये दोनों बच गया, तो आंसर कितना आएगा, पहला टर्म तो जीरो इसकी वजह से, दूसरा term minus seven into thirty five into इस ब्रैकेट के अंदर बचा क्या, ये तो जीरो हो गया, फिर ये वाला टर्म बचा प्लस के साथ थर्टी फोर सी जीरो, फिर तीसरे टर्म में इस वाले टर्म में क्या बचा, प्लस सिक्स इंटू ये तो जीरो, ये तो जीरो हो गया, minus thirty five C zero plus thirty five C one. So this is equals to minus seven into thirty five into one, इसका वैल्यू तो वन होगा, और ये हो जाएगा plus six into minus one plus thirty five which is thirty four. तो this will be minus seven into thirty five plus six into thirty four, ये आ जाएगा। ठीक है, इसको कैलकुलेट कर लिया, चलो टू फोर्टी फाइव सही लिखा है, हम्म, प्लस टू जीरो फोर, तो कितना हो गया ये माइनस फोर्टी वन, ये आंसर आ गया। ये ठीक है। यहाँ पे हमने वैसे एक्सप्लेन करने के लिए ऐसे सिग्मा को ओपन करके लिखा, ये ठीक है। सिग्मा को यहाँ पे जैसे यहाँ से यहाँ तक जाने में हमने सिग्मा को ओपन करके ऐसे लिखा, वरना करने की जरूरत नहीं है, तुम तो डायरेक्टली ऐसे देख सकते हो कि टू रखा, टू रखा यहाँ पे, तो लोअर सबस्क्रिप्ट टू से शुरू हुआ, थर्टी फाइव रखा तो अपर सबस्क्रिप्ट थर्टी फाइव तक गया, तो उसका मतलब क्या है कि जीरो और वन वाले टर्म मिसिंग है, तो जीरो और वन वाले टर्म जैसे टू रखने पे ये प्लस के साथ आएगा तो वन वाला माइनस के साथ आना चाहिए और जीरो वाला प्लस के साथ आना चाहिए, तो थर्टी फाइव सी जीरो इसमें और जोड़ दिया and minus thirty five C one और कर दिया इसमें, तो उससे तो क्या होगा ये पूरा जीरो हो जाएगा और जो हमने टर्म जोड़े हैं उनका नेगेटिव टर्म इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तुम तो सिंपली ऐसे सोचो कि मान लिया बीटा लिखा हुआ है और मेरे को ये पता है कि अल्फा प्लस बीटा जीरो है, तो अगर बीटा लिखा हुआ है तो मैंने उसमें अल्फा जोड़ा और अल्फा घटाया, तो अल्फा प्लस बीटा वाला टर्म तो जीरो हो गया और जो अल्फा घटाया माइनस अल्फा वो बच गया, वही आंसर बच गया। तो उसका मतलब क्या है कि जो भी टर्म मिसिंग है उसको हमने जोड़ दिया और उसका नेगेटिव आंसर हो जाएगा। तो जो टर्म मिसिंग है उसको जोड़ दिया, उससे तो पूरा टर्म जीरो बन जाएगा और उसको नलीफाई करने के लिए उसी का एक माइनस बचा रहेगा उसमें।
तो जैसे मान लिया अगर alpha plus beta plus gamma zero है और अल्फ़ा प्लस बीटा प्रेजेंट है तो हम क्या करेंगे? गामा चाहिए ज़ीरो बनाने के लिए तो हमने गामा जोड़ा, गामा घटाया। गामा जो जोड़ा उसकी वजह से alpha plus beta plus gamma zero हो गया और जो गामा घटाया वो आंसर में रह गया माइनस गामा। ठीक I hope ये समझ में आ गया होगा।